एक बार एक छोटे से गांव में राजू और रमेश नाम के दो दोस्त रहते थे। वे पक्के दोस्त थे और एक दूसरे के साथ सब कुछ बांटते थे। वे एक साथ हँसते, एक साथ रोते और सुख-दुख में एक दूसरे के साथ खड़े रहते। उनका बंधन अटूट था और हर कोई उनकी दोस्ती का कायल था। एक दिन एक जादूगर गांव में आया। उसने राजू और रमेश को एक साथ खेलते हुए देखा और उनके बीच गहरे संबंध को देखा। उनकी दोस्ती से प्रभावित होकर उसने उनकी वफादारी को परखने का फैसला किया। जादूगर उनके पास आया और कहा, मेरे पास एक जादुई ताबीज है जो किसी भी इच्छा को पूरा कर सकता है। हालांकि इसका उपयोग केवल एक बार किया जा सकता है। मैं इसे तुम दोनों में से किसी एक को दूंगा और तुम दोनों को यह तय करना होगा कि इसे कौन रखेगा। राजू और रमेश दोनों ही इस बात को लेकर उत्साहित थे। काफी सोच विचार के बाद राजू ने कहा, रमेश, तुम ताबीज रख लो। इसकी मदद से तुम अपने सपने पूरा कर सकते हो। मैं तुम्हें सफल होते देखना चाहता हूं। राजू की बात सुनकर रमेश ने जवाब दिया, नहीं राजू, तुम्हें इसे रखना चाहिए। तुम्हारा परिवार कठिन समय से गुजर रहा है और इस ताबीज से तुम अपने परिवार की मदद कर सकते हो। You are reading short story on true friendship with moral in Hindi. इस बात पर दोनों काफी समय तक चर्चा करते रहे, लेकिन ये नहीं तय कर पाए कि ताबीज कौन रखेगा। अंत में वे जादूगर के पास गए और बोले, श्रीमान, हम यह तय नहीं कर पा रहे हैं कि ताबीज कौन रखेगा। जादूगर मुस्कुराया और बोला, मैं तुम दोनों की निस्वार्थ मित्रता से बहुत खुश हूं, इसलिए मैं तुम दोनों को एक एक ताबीज देता हूं। यह सुनकर दोनों बहुत खुश हुए और उन्होंने जादूगर का धन्यवाद किया। उस दिन से राजू और रमेश अपने गांव में सच्ची मित्रता के प्रतीक बन गए। शिक्षा इस कहानी से सीख मिलती है कि सच्ची दोस्ती का मतलब कुछ पाना नहीं, कुछ देना है।